मेरे प्यारे परिवार जनों, पिछले कुछ सब्ता, नौर्थ इस्ट में विशेश कर मनिपूर में, और इंदुस्तान के भी अन्ने कुछ भागों में, लेकिन विशेश कर मनिपूर में, जो हिंसा का दोर चला, कहीं लोगों का अपना जीवन खोना पड़ा, मां बेटियों के सम्मान के साथ, खिलवार हुआ, लेकिन कुछ दिनों से, लगातार शांती की खबरे आ रही हैं, देश मनिपूर के लोगों के साथ हैं, देश मनिपूर के लोगों को, पिछले कुछ दिनों से जो शांती बनाए रखी हैं, उच शांती के पर्व को आगे बढ़ाएं, और शांती से इस समाधान का रास्ता निकलेगा, और राज्यों और केंद्र सरकार मिल करके, उन समझाओं के समाहनान के लिए, भरपूर प्यास कर रही है या करती रहेगी, मेरे प्यारे परिवार जनों, जब हम इतिहास की दर्म नजर करते हैं, तो इतिहास में कुछ पल ऐसे आते हैं, जो अपनी अमीर छाप छोड़कर रहे जाते हैं, और उसका प्रभाव सबियों तक रहता है, और कभी कभी शुरुआत में, वो बहुत छोटा लगता है, छोटी सी घटना लगती है, लेकिन वो अनेक समस्याओं की जड़ बन जाती है, हमें आधे हजार बारा सो साल पहले, इस देश पर आकर्मा हुआ, एक छोटे से राज के छोटे से राजा का पराजे हुआ, लेकिन तब पता तक नहीं था, कि एक घटना भारत को हजार सार की गुलामी में फसा देगी, और हम गुलामी में जगरते गए, जगरते गए, जगरते गए, जगरते गए, जो आया लूडता गया, जो जिसका मन चाहा हम पे आके सवार हो गया, कैसा विप्रित काल रहा होगा हुजार साल का मेरे प्यारे परिवार जनों गटना छोटी क्यों नहों लेकिन हजार साल तक प्रभाव छोड़के रही है लेकिन मैं आज इस बात का जिक्र इसले करना चाहता हूँ कि भारत के वीरों ने इस कालखंड में कोई गुभाग ऐसा नहीं था कोई समय ऐसा नहीं था जब उन्होंने देश की आजाती के लोग को गलता न रखा हो बलिदान की परंपरा न बनाए माभारती पेडियों से मक्त होने के लिए उठ खड़ी हुई थी जंजिरों को जग्जोर रही थी और देश की नारी शक्ती देश की वासक्ते देश के किसान देश के गाउं के लोग मजदूर कोई हिंदुस्तानी ऐसा नहीं था जो आजादी के सपने को लेकर के जीता नहो आजादी को पाने के लिए मर मिटलने के लिए तयार होने वालों की एक बड़ी फोस तयार हो गई थी जेनलों में जबानी खपाने वाले अनेक महापुरोष्ट हमारे देश की आजादी को गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए लगे हुए थी प्रफब प्रफब बार